पंजाब के प्रसिध गायक और कॉंग्रेस नेता सिध्धु मुसेवाला की रविवार को सर्याम गोली मार कर हत्या कर दी गई मासा जिले के उनके गाउं जवाहर के में हमलावरों ने मुसेवाला पर ताबर तोड फाइरिंग की जिससे उनकी मौके पर ही मौत हो गई सिध्धु मुसेवाला की हत्या के बाद सियासत भी गर्मा गई सिध्धु मुसेवाला की हत्या से एक दिन पहले ही शनिवार को पंजाब सरकार ने सिध्धु मुसेवाला की सुरक्षा खटाई थी और चार में से दो सुरक्षा कर्मी वापस बुला लिये गए थे सिद्धु मुसेवाला की गोली मार कर हत्या करने के मामने में गैंक्स्टर लॉरेंस बिश्णोई का नाम सामने आया है पंजाब पुलिस के पुलिस महानिदेशक वी के बहबरा ने बाकायदा पत्रकार वारता के दोरान कॉंग्रिस नेता सिध्ध मुसे वाला हत्याकान में लौरेंस बिश्णोई का सीधे सीधे नाम लिया है हत्या के पीछे लॉरेंस बिश्णोई गैंग का हाथ है लॉरेंस बिश्णोई के करीबी कैनेडा में बैठे गैंक्स्टर लकी ओर्फ गोल्डी बराड ने हत्या की जिम्मेदारी ली है सुत्रु के अनुसार सिद्धु मुसेवाला की मौत की साजिश का समध्य दिली की तिहार जेल से हो सकता है इस सिल्सले में जेल से एक फोन नमबर मिला है कुछ दिन पहले शारुक नाम के एक अपराधी को पुलिस ने किरफतार किया था वो गैंक्स्टर गोल्डी बरार के साथ समध करने के लिए एक मैसेचिंग एप का इस्समाल कर रहा था लॉरेंस बिशनोई उसके सहीयोगियों काला जठेडी और काला राना से दिली पुलिस विशेश प्रकुष्ठ द्वारा मुसेवाला के हत्या के समध में पूछताच जारी है फिलहाल लॉरेंस बिशनोई दिली की तिहार जेल में बंध है और यहीं से वो गैंग चलाता है जानकारी भी सामने यह है कि लॉरेंस बिशनोई ने जेल से वर्चुल फोन के जरिये कैनाडा में बैठे अपने साथी गैंगस्टर लखी और फुल्डी बराड से बात की जिसके बाद सिध्धु मुसेवाला के हत्या का पूरा प्लान बनाया गया सिध्धु मुसेवाला के हत्या के तीन घंटे बाद गोल्डी बराड ने फेस्बुक पोस्ट डाल कर वारतात की जिम्यदारी ली उसने लिखा मेरे साथी के हत्या के मामले में मुसेवाला का नाम सामने आया था लेकिन अपनी पहुँच के चलती वो पच गया और सरकार ने उसे सजा नहीं दी इसलिए हत्या को अंजाम दिया गया है दिली पुलीस के स्पेशल सेल ने पिछले साल को ख्यात गैंक्स्टर लौरेंस बिश्णोई पर महराश्टर संगठी तपरात नियंदरन कानून लगाया था तब पुलीस ने इंटर स्टेट सिंडिकेट चलाने से जुड़े केस में चार्षिट डायर की चन्डिगड इस सित पंजाब विश्विद्याले में पढ़ाई करने के दौरान्थ लौरेंस बिश्णोई का नाम तेजी से चात्र राजनीती में उभरा लेकिन वो चात्र संग का चुनाब हार गया इसके बाद धिरे धिरे लौरेंस चात्र नीता से नामी बदमाश बन गया उसके उपर कम से कम 25 संगीन मुकद में दर्ज हैं चैराज्यों में फैले बिश्णोई गैंग में 600 से जाधा अपराधी शामिल है वो डौन बरना चाहता था उसने पहला गैंग कॉलेज में ही बनाया उसमें खिलाडियों से लेकर पुलिस वालों के बच्चे और इस्थानी चात्र शामिल थे जाधा वक्त नहीं लगा और बिश्णोई ने अपना नेटवर्क, पंजाब और हरियान सहीत कई राजयों तक फैला लिया 2016 में बिश्णोई पर एक कॉंग्रेस नीता की हत्या का आरोप लगा लौरेस बिश्णोई को पहचान मिली 2018 में दिली पुलिस ने बिश्णोई के साथ जिस संपत नहरा के खिलाब चार्शिट दायर की वो जून 2018 में बंगलूरू से पकड़ा गया था संपत वही है जिसने पूछताच में खुलासा किया कि वो अभिनेता सल्मान खान की हत्या करने वाला था संपत के अनुसार सल्मान को मारने का काम उसे बिश्णोई ने दिया था मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक 2018 में लॉरेंस बिश्णोई ने ही जेल में बंद रहने के दौरान बॉलिवुट के मशूर अभिनेता सल्मान खान को जान से मारने की धमकी दी थी गैंक्स्टर लॉरेंस बिश्णोई बॉलिवुट अभिनेता सल्मान खान के हत्या करना चाहता था इसके पीछे असल वज़ा ये है कि सल्मान खान पर काले हिरन के शिकार के आरोप है इसके बाद सल्मान खान और असीन अभिनेत फिल्म रेडी की शूटिंग के दोरान एक बार लॉरेंस ने अपने गुर्गों के जरिये सल्मान पर हमने की पूरी यूचना बनाई ये अलग बाद है कि लॉरेंस बिश्नोई को पसंदीदा हथियार नहीं मिला तो वो यूजना असफल हो गई बताया जाता है कि गैंग्स्टर बिश्नोई समास से है ऐसे में काले हिरन के शिकार को लेकर वो बेहत नाराज था जिसमें सल्मान भी आरोपी है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें